भावनाओं के बवंडर और धेड़ सारे मज़ेदार चुटकुले के लिए तयार हो जाएए आखिरकार हम एक सौ परतों के चुनौती शुरू करने वाले हैं और यह अंतिम कैन और हो गया वाह बहुत बढ़िया वैसे आप जब करने के लिए कुछ नहीं बचा है तो क्यों ना स्वादिस्ट को के मज़े लिए जाए ओह ओह नहीं जैक तुमने ऐसा क्यूं किया मैं ऐसा करना नहीं चाहता था यह गमी कैंडी का पूरा पहाड है मेरे वाले को बास्ता में पहाड नहीं कह सकते मेरा तो मुश्किल से कुछ भी है कहा से शुरू करे बेशक एक मज़ाक के साथ एमा इधर देखो आँ इसे हटाओ अरी वो चीज मेरे गले में फस गई है आँ कोई मदद करो मैं तुम्हारी मदद करता हूँ बस थोड़ा स्थिर रहो ठीक है अब मैं आराम से सांस ले पा रही हूँ चलो साथ में करते हैं यह बहुत अच्छे है लेकिन बहुत कम है तुम्हारी किसमत ने आज तुम्हारा साथ नहीं दिया गमीज मेरे लिए एकदम सही है एक और और दूसरा थोड़े और ओ एमा यह क्या हो रहा है मेरे साथ कुछ अजीब हो रहा है तुम लोगों के ऊपर काफी सारी आँखे निकल आई है पर मुझे आभी भी सब ठीक महसूस हो रहा है अरे नहीं रुको इन गमीज ने मेरी आँखे खोल दी मेरी भी इस सबसे मेरा सिर घूम रहा है प्रिंगल्स मेरा पसंदीदा है एमा अज तुम नहीं जीट सकती यह कभी खत्म नहीं होने वाला है और मेरे हिस्सो को तो मैंगिफाइंग ग्लास के साथ भी नहीं देख सकते मैं इसको खा भी पाऊंगी या नहीं नहीं थोड़ा सा भी नहीं मेरी बारी एक चिप्स बिस फोट के बारे में क्या ख्याल है या क्या क्या रहे हो या बुरा नहीं निकला तुमने परिनामों के बारे में नहीं सोचा था इसमें हसने वाली क्या बात है तुम शुरू करो हाँ, खुसी-खुसी सब डाइटिंग को एक किनारे करो थोड़े से चिप्स से किसी का कोई नुकसान नहीं हो जाता है देखो मेरे पास कितना बड़ा टावर है मुझे लगता है इसको हटा देना चाहिए जैक, तुमने सब कुछ बरबाद कर दिया लेकिन कम से कम मुझे कुछ खाने को मिल गया हुँ एमा, तुम्हें तुम्हारा सामान हिस्सा मिल गया ओ मै, मुझे तो यह भी नहीं पता कि मैं कहां से शुरू करूँ मुझे पता है, यह पहिया मेरी मदद करेगा पीला, मेरा पसंदिदा रंग यह बहुत ही स्वादिस्ट और रसीला है मुझे लगता है कि मुझे बेयालिस के समानी करना चाहिए यार, ओ यार, मैं सच में भागिशाली हूँ अरे, बड़े वीजीता, क्या हमारे साथ भी शेयर करोगे? ओ, मैं! खेर, उसके लिए मुझे कुछ करना होगा वाउ, बड़िया विचार है उफ, मैं थक गई पर मेरे पास शानदार ट्रीट को खाने के लिए परियाब ताकत है कमाल है बहुत बड़िया ओ, स्थीती बड़ल गई वाउ एलिस, तुमने पहले ही काफी चिप्स खाली है इसलिए जो मिला है उससे खुश रहो साच है, पर यह अभी भी निराशा जनक है पैसे मैं तो खुश हूँ क्यों ना तुम्हारे चीजों को थोड़ा तीखा बनाया जाए केचप से बेटर कुछ नहीं होता है क्रिप्या मुझे थोड़ा और दो ओ, एमा एक जोला मुख्ये में बदल गई है हमें कीची तरफ उसकी मदद करनी होगी यहां मेरे सारे एक कैचप खत्म हो गये पर थीक है एमा तुम स्वादिस्थ हो धन्यवाद जैक, अपने होश में आओ ठीक है, वो वापस आ गया है अंत्वला तो सब भला मुझे ब्रॉकली से नफरत है मुझे यह भी नहीं पता कि यह क्या है हां, एक बीज इसे लगाने और पानी देने की जरुवत है मैं इस दौर में रचनात्मक नहीं हो रहा हूँ आरे यार, यह बहुत बुरा है तुम लोग अपना खाओ मुझे लगता है कि यह बहुत अच्छा है तब फिर अपना बाखी कहीं से लो, एमा कुकू तुम्हें सच में पता है कि किस चीज को कैसे बरबाद किया जा सकता है दोस्तों, देखो मेरे पास यहां क्या है लगता है मैंने गलत प्रयास कर लिया चॉकलेट से बढ़ियां और क्या हो सकता है वाँ इतने सारे और बहुत सारे चॉकलेट यह तो तुमने सही कहा ज़्यादा चॉकलेट जिसी कोई चीज नहीं होती है वाँ एक से बेतर होती है तीन यह कितना स्वादिस्ट है लेकिन इसके साथ मुझे थोड़ा दूद चाहिए अरे वाँ एक बार डुबाया और यह चॉकलेट दूद में बदल गया मेरे पास इससे बेतर योजना है इसमें थोड़ी मेहनत लगेगी और बहुत सारा न्यूटेला वाँ हो गया मैं भी उसे एक बार खाना चाहती हूँ मैं भी यह तुम दोने ने क्या किया वो मेरी सबसे बड़ी उपलब्दी थी उदास मत हो जैक सारी टुकडे अभी भी स्वादिस्ट है पॉपकॉर्ण किसी चुनोती को खत्म करने का सबसे शानदार तरीका है बिचारी एमा तुम कितनी बदकिस्मत हो मैं इसे जल्दी से पका लेती हूँ बहुत स्वादिस्टा लेकिन काफी नहीं मैं इनके साथ क्या करूँ मैंने तो हमेशा से एक अच्छे शैप बनने का सपना देखा है मेरा पॉपकॉर्ण तो ला जवाब होगा तुम्हारा तरीका ठीकी था लेकिन मेरे पास एक बहतर आइडिया है एक पॉपकॉर्ण मशीन के साथ हम सब इसका मज़ा ले पाएंगे अब बस एक मज़ेदार फिल्म की कमी है शायद ये कुछ ज़्यादा ही पॉपकॉर्ण है हमें उस मशीन को रोपना होगा नहीं, मेरा पॉपकॉर्ण मशीन अब देखो तुमने क्या किया, सब बर्वाद हो गया आप हमारे गैंग को किस तरह की चुनौती में देखना चाहते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताए हम आपके विचारों को अगले वीडियो में शामिल करने की कोशिश करेंगे